बना लेना भी एक कला ही है। मैंने भी ये स्टूडियो ऐसे ही बनाया है, पाई पाई जमा करके। मुझे भी लोग फ़ोन करते हैं, मेल करते हैं, मुझे कन्विंस करते हैं कि उनकी इन्वेस्टमेंट स्कीम्स बहुत अच्छी है। उन लोगों के भी रेफरेंसेस देते हैं जिन्हें फ़ायदा हुआ है, पर मैं अपनी रिसर्च खुद करती हूँ। आपको भी यही करना चाहिए। सरकार की कुछ वेबसाइट्स हैं जिन पर जाकर आप अपने निवेश से संबंधित पूरी जानकारी ले सकते हैं और ये वेबसाइट्स हैं। मैं अपने पैसों को लेकर सावधान रहती हूँ, आप भी रहिए।
IEPF अथॉरिटी द्वारा जनहित में जारी।
नमस्कार, मेरा नाम अनुज गुप्ता है। आज हम चर्चा करेंगे mutual funds versus direct equity कौन सा सही है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। सो, uh, सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि स्मॉल सेविंग रेट्स कैसे चलते हैं या क्या उनके इंटरेस्ट रेट्स हैं। तो कुछ कुछ आप इस स्लाइड पे देखेंगे जो अभी दिखाई दे रही है। पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम्स चार परसेंट से लेके सुकन्या समृद्धि योजना तक seven point six percent rate of interest चल रहा है। अब हम topic mutual funds versus direct equity पे चर्चा करने की कोशिश करते हैं। पहले स्मॉल सेविंग रेट्स इसलिए बताए गए हैं so that you understand that जैसे आपको इस स्लाइड में दिखाई दे रहा है कि 2018 से लेके 2020-21 तक जो स्मॉल सेविंग अकाउंट्स हैं उसके ओपनिंग रेट्स गिरे जा रहे हैं। And at the same time आप Mutual Funds का ट्रेंड देखेंगे तो वो अपसाइड जा रहा है, which means के जैसे जैसे साल आगे जाए जा रहे हैं आपको ये समझ में आता है कि स्मॉल सेविंग्स अकाउंट्स कम हो जा रहे हैं और Mutual Funds और डायरेक्ट स्टॉक्स और डीमैट अकाउंट्स बढ़े जा रहे हैं। In fact the the latest data shows that अगर आप देखोगे कि 2020 और 2021 और 2022 में डीमैट अकाउंट्स के रेट ऑलमोस्ट डबल हो चुके हैं। Account opening rates SIP mutual funds में जो एसआईपी होते हैं उसकी एसआईपी की जो फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ चुकी है, एसआईपी के इन्वेस्टर्स बढ़ चुके हैं एंड स्मॉल सेविंग अकाउंट्स जैसे कि आपको दिखाया गया था पोस्ट ऑफिस स्कीम्स या सुकन्या समृद्धि स्कीम, वो सब कम होए जा रहे हैं। वाई वो क्यों कम हो रहे हैं? क्योंकि ब्याज दर कम होए जा रहे हैं and as a investor generally हम लोगों को आठ परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट की ज़रूरत पड़ती है। वाई क्यों पड़ती है? क्योंकि इन्फ्लेशन हमारा जनरली जो हम जहाँ पे भी हम खर्चा करते हैं अपना, वो छः परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट, जैसे कि बच्चों की पढ़ाइयाँ हैं तो वो बारह चौदह परसेंट से फ़ीस इंक्रीज़ हो रही है। जो हम पेट्रोल ख़रीदते हैं या जो हम दूध ख़रीदते हैं या जो हम राशन पानी ख़रीदते हैं वो आठ दस बारह परसेंट से बढ़ता है। तो हमारा जो सेविंग्स, जहाँ पे हम सेविंग्स करना चाहते हैं तो वो भी यदि आठ दस बारह परसेंट से नहीं बढ़ता है तो कहीं ना कहीं हमारी वैल्यू वैल्यू ऑफ मनी वो डिक्रीज़ होती है। उसी की वजह से ये mutual funds versus direct equity topic आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा एंड उसी के बारे में हम आज चर्चा करते हैं। Mutual Funds के बारे में थोड़ा बहुत हम जानकारी लेना चाहते हैं। तो अगर आप देखोगे Mutual Funds होता क्या है, एक एक इन्वेस्टर है वो अपना पैसा, बहुत सारे इन्वेस्टर्स एक फंड हाउस के पास पैसा डालते हैं और जब वो फंड हाउस के पास पैसा पहुंचता है वो एक फंड मैनेजर को अपॉइंट करता है उस पैसों को मैनेज करने के लिए और वो fund manager ultimately stocks, bonds में आपका पैसा इन्वेस्ट करता है, गोल्ड में भी इन्वेस्ट करता है। फिर उससे वो कुछ जन कुछ रिटर्न्स जनरेट करने की कोशिश करता है और वो जो रिटर्न्स आते हैं अपने एक्सपेंस, अपनी मैनेजमेंट फ़ीस काट के सारा का सारा पैसा वापस से इन्वेस्टर को दे देता है। That is how mutual fund cycle works. दूसरा, अब आपको Mutual Funds में इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए? पहली बात तो उसमें आपको बहुत ही कम कॉस्ट में एक प्रोफेशनल मैनेजमेंट मिल जाता है, एक वैरायटी ऑफ स्कीम्स मिल जाती हैं, चाहे वो हम अभी उसके बारे में और चर्चा करने वाले हैं कि चाहे स्मॉल कैप हो, मिड कैप हो, लार्ज कैप हो, आपको उसमें सारे में आपको वैरायटी मिल जाती है, प्रोफेशनल मैनेजमेंट मिल जाता है, डाइवर्सिफिकेशन मिल जाता है। जब चाहें आपको पैसा वापस मिल जाता है, within two to three working days आपके बैंक अकाउंट में वापस पैसा आ सकता है। और यदि आपके पास लमसम पैसा नहीं है, आप छोटे छोटे अमाउंट से सौ रुपये, पाँच सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से भी आप पैसा निवेश कर सकते हैं Mutual Funds के द्वारा। That is why the importance of mutual funds और why invest in mutual funds. इसमें डाइवर्सिफिकेशन, Mutual Funds में डाइवर्सिफिकेशन बहुत अच्छी तरह से वर्क करता है। जैसे हमने एक प्रोवर्ब सुन रखा है या हमने एक कहा, मतलब ये don't put your don't put all your eggs in one basket, ये हमारे को बचपन से सिखाया जाता है या हमारी बड़े लोग ये सिखाते थे, अगर आपको दो दस रुपये के नोट दिए गए हुए हैं तो एक लेफ़्ट पॉकेट में डालो, एक राइट पॉकेट में डालो, सो that अगर अगर जेब कट भी गई तो एटलीस्ट आपके पास दस रुपये बचेंगे। तो उसी उसी तरीके से जब आप अपना हार्ड अर्न मनी, आप अपना पैसा निवेश करते हो तो सारा का सारा पैसा आपको एक जगह डालने की बजाय आपको डाइवर्सिफिकेशन मिल जाता है Mutual Funds में। चाहे वो large cap, large cap companies का मतलब होता है कि जहाँ पे बाय मार्केट कैप आपको फर्स्ट हंड्रेड कंपनीज़ में निवेश करने का मौका मिलता है और आपको सिर्फ Mutual Funds में ये फ़ायदा होता है कि आपको एक ही जगह एक ही फंड हाउस को पैसा देना है और आपका पैसा अपने आप ही पहली हंड्रेड कंपनीज़ जो टॉप हंड्रेड कंपनीज़ हैं इंडिया में लिस्टेड उसमें आपका पैसा डाइवर्सिफाइड हो जाता है। सिमिलरली अगर आपको और जगह इन्वेस्ट करना है तो mid cap and small cap space आ जाती है। मिड कैप का मतलब होता है जो पहले 101 से लेके 250 स्टॉक्स या कंपनीज़ जो इंडिया में लिस्टेड हैं उसमें आपका पैसा निवेश होता है। स्मॉल कैप का मतलब होता है कि जो दो सौ इक्यावन से 251 से लेके आगे तक जो कंपनीज़ हैं वो स्मॉल कैप कंपनीज़ कहलाती हैं। एंड आपको मल्टी कैप फंड्स में भी इन्वेस्ट करने का मौका मिल जाता है। मल्टी कैप होता है जहाँ पे आप थोड़ा सा लार्ज कैप, थोड़ा सा मिड कैप, थोड़ा सा स्मॉल कैप में आप इन्वेस्ट कर सकें। जहाँ तक टाइप्स ऑफ Mutual Funds का सवाल है, आपको जैसे हमने बताया कि लार्ज कैप हो गया, मिड कैप हो गया, स्मॉल कैप हो गया, मल्टी कैप हो गया, ऐसे ही डाइवर्सिफाइड फंड्स होते हैं, सेक्टर फंड्स होते हैं। सेक्टर फंड्स का मतलब होता है कि IT, जैसे आपको लगता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, अभी आपने पिछले एक दो तीन सालों में देखा होगा टेक्नोलॉजी का बहुत इस्तेमाल किया गया है, तो टेक्नोलॉजी फर्म टेक्नोलॉजी फंड्स आते हैं। फार्मा, मेडिसिन्स और हेल्थ केयर के ऊपर बहुत फोकस किया गया है, तो हेल्थ केयर फंड्स आते हैं। So on and so forth, automobile funds आते हैं, इंटरनेशनल फंड्स आते हैं, गोल्ड फंड्स आते हैं, डेट फंड्स। डेट फंड्स का मतलब होता है जहाँ पे आपका पैसा फिक्स्ड इनकम असेट क्लास में, अंडरलाइंग गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में, कॉर्पोरेट बॉन्ड्स में पैसा निवेश किया जाता है। So these are the types of mutual funds जहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। जहाँ तक अगर हम म्यूचुअल फंड स्कीम्स की बात करें, कितने नंबर ऑफ स्कीम्स हैं, तो आपको इस स्लाइड में ये दिखाया जाएगा कि इतनी सारी स्कीम्स हैं Mutual Funds में। तो चाहे टैक्स सेविंग स्कीम्स हो जहाँ पे अंडर सेक्शन एट्टी सी आप ई एल एस एस के तहत आप इन्वेस्ट कर सकते हो, तो थर्टी एट स्कीम्स हैं। स्मॉल कैप में पच्चीस स्कीम्स हैं। हाइब्रिड स्कीम्स होता है जहाँ पे आप large cap, mid cap, small cap के साथ साथ आप डेट फिक्स्ड इनकम में इन्वेस्ट कर सकते हो, तो आपको एक हाइब्रिड मॉडल मिल जाता है, तो आप वहाँ पे भी इन्वेस्ट कर सकते हो। उसमें भी कैटेगरी होती है, कंजर्वेटिव, अग्रेसिव, वैल्यू थीम्स होती हैं, मल्टी कैप होता है, सोल्यूशन ओरिएंटेड होता है। आप अगर आप अपने बच्चों के लिए कुछ पैसा निवेश करना चाहते हो, चाहे उनके पढ़ाई के लिए, चाहे उनके मैरिज के लिए, तो उसके लिए आपको Mutual Funds के द्वारा आपको इन्वेस्ट करने का मौका मिलता है। आप अपने रिटायरमेंट के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो वो उसमें भी आपको मौका मिलता है। So these are the type of schemes almost close to, अगर आप इन सबको जोड़ेंगे तो कुछ 700-800 स्कीम्स आ जाती हैं। अब हम और आगे, आगे, आगे वाली स्लाइड्स में ये भी चर्चा करेंगे कि mutual funds versus direct equity कौन सा सही है, बट पहले उससे पहले हम Mutual Funds के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। और एक हमने एक मॉडल पोर्टफोलियो बनाने की कोशिश करी है, जैसे कि हम एक थाली सर्व करते हैं जब हमारे यहाँ कोई गेस्ट आता है या जब हम कहीं रेस्टोरेंट जाते हैं तो हमारे को थाली सर्व करी जाती है, उसमें अलग अलग प्रकार के व्यंजन होते हैं। तो उसी तरह एक Mutual Funds में भी अगर आप एक मॉडल पोर्टफोलियो बनाना चाहें तो आपको अपने स्क्रीन के सामने आपको ये दिखाई दे रहा होगा कि आप कुछ पैसा आप डेट फंड्स में डाल सकते हो, कुछ पैसा लार्ज कैप में डाल सकते हो, कुछ पैसा मिड एंड स्मॉल कैप में डाल सकते हो, कुछ पैसा टैक्स सेविंग के लिए डाल सकते हो। थीमेटिक फंड, फंड अगर आपको लगता है कि फार्मा स्की, फार्मा या टेक्नोलॉजी या ऑटोमोबाइल सेक्टर अच्छा करने वाला है या कर सकता है, तो कुछ पैसा आप उसमें भी निवेश कर सकते हैं। एंड कुछ इमरजेंसी फंड जैसे कि अगर आपको कभी भी अनसर्टेनिटी की वजह से या इमरजेंसी की वजह से यदि आपको कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो लिक्विड फंड्स में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। और आजकल तो लिक्विड फंड्स इतने इतने लिक्विड हो गए हैं कि आपको एटीएम कार्ड भी मिलता है। म्यूचुअल फंड, बहुत सी म्यूचुअल फंड कंपनीज़ हैं जो आपको लिटरली एटीएम कार्ड देती हैं और आप जैसे आप नॉर्मल एक बैंक का एटीएम कार्ड जाके आप स्वाइप करते हो या आप एटीएम में जाके पैसा निकालते हो, आप अपना म्यूचुअल फंड में जो लिक्विड फंड्स में पैसा डाल रखा है वो आप एटीएम के द्वारा आप पैसे तुरंत निकाल सकते हो। यदि आपको किसी को ट्रांसफ़र करना है तो आप लिक्विड फंड्स के ज़रिए आप तुरंत रियल टाइम, चाहे रात के बारह बज रहे हो या सैटरडे संडे हो, आप रियल टाइम अपना पैसा रिडीम करके आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो कुछ पैसा आपको उसमें भी डालना चाहिए। जहाँ तक अब म्यूचुअल फंड्स का सवाल है, आपने तरीके सुन रखे होंगे कि लमसम और एसआईपी, तो हम तो दो और टॉपिक्स पे चर्चा करना चाहेंगे कि एसआईपी के साथ साथ आप एसटीपी और एसडब्ल्यूपी रूट से भी आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हो। एसआईपी जनरली क्या होता है, जहाँ पे आप हर महीने एक छोटा सा अमाउंट, चाहे वो सौ रुपये हो, पाँच सौ रुपये हो, हज़ार रुपये हो, दस हज़ार रुपये हो या एक लाख रुपये हो, पर मंथ आपने एक फ्रीक्वेंसी सेट कर ली और आपके बैंक से वो पैसा कटता रहता है हर महीने एक फिक्स डेट पे, एक फिक्स्ड अमाउंट, एक फिक्स स्कीम में, वो एसआईपी कहलाता है। और आपको उसमें रुपी कॉस्ट एवरेजिंग मिल जाती है, कभी मार्केट ऊपर जाता है, कभी मार्केट नीचे जाता है, क्योंकि आप हर महीने पैसा डाले जा रहे हैं तो कभी आप यूनिट्स, उसमें आपको यूनिट्स मिलते हैं म्यूचुअल फंड्स के यूनिट्स अगेंस्ट एनएवी, जो कि एनएवी हर महीने हर दिन बदलती है डिपेंडिंग ऑन के मार्केट फ्लक्चुएशन कैसा हो रहा है। तो एसआईपी तो एक सबसे सरल और सबसे बेहतरीन तरीका है ही इन्वेस्टमेंट का। बट उसके अलावा यदि आपके पास एक लमसम पैसा है तो आप एसटीपी रूट के थ्रू भी आप पैसा निवेश कर सकते हैं। एसटीपी होता है सिस्टमेटिक ट्रांसफ़र प्लान, जहाँ पे आप एक स्कीम चूज़ करते हैं, जहाँ पे आप अपना लमसम पैसा, मान लीजिए आपको रिटायरमेंट पैसा मिला है या आपको बोनस मिला है या आपके पास कोई प्रॉपर्टी सेल से पैसा आया है और आप तुरंत उसको स्टॉक मार्केट में या म्यूचुअल फंड में नहीं डालना चाहते हो या डायरेक्ट एक्सपोजर नहीं लेना चाहते हो, तो आप एक लमसम पैसा एक लिक्विड फंड में या एक डेट स्कीम में डाल सकते हैं और फिर सिस्टमेटिकली एक दूसरे स्कीम में, जैसे आपको स्क्रीन पे अभी दिखाया जाएगा कि एक सिस्टमेटिकली आप स्कीम ए से स्कीम बी में, स्कीम बी हो सकती है जो कि जो कि थोड़ी सी इक्विटी रिलेटेड हो या डायनेमिक स्कीम हो जिसमें स्टॉक्स का अंडरलाइंग असेट हो, तो आप एक लमसम पैसा स्कीम ए से स्कीम बी में आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। जैसे कि आप एसआईपी में अपने बैंक अकाउंट से करते हो, ऐसे ही एसटीपी में आप एक म्यूचुअल फंड से दूसरे म्यूचुअल फंड्स में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और तीसरा प्रोडक्ट होता है एस डब्ल्यू पी, जहाँ पे सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान, जहाँ पे आपने लमसम पैसा आप चाहते हो कि वो ग्रो भी करता रहे और आपको एक मंथली इनकम भी मिलती रहे, तो आप एस डब्ल्यू पी के ज़रिए, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, आपको सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान, मान लीजिए आपके पास एक करोड़ रुपए लमसम पैसा है और आप हर महीने उसमें से पचास पचास हज़ार रुपये आप निकालना चाहते हो, तो एक करोड़ रुपए आपने एक इक्विटी बेस्ड इन्वेस्टमेंट फंड में डाल दिया या एक बैलेंस फंड में डाल दिया, वो आपका वक्त के साथ बढ़ता रहता है। वो हम अभी दिखाएंगे कि कितना ब्याज दर या कितना इंटरेस्ट या कितना प्रॉफिट आपको रिटर्न्स मिल सकते हैं एक म्यूचुअल फंड्स में। और आपको एक fixed fixed withdrawal at the rate of six percent, मान लीजिए एक करोड़ रुपये सिक्स परसेंट हो गया छः लाख रुपये, तो पचास हज़ार रुपये पर मंथ आप मंथली इनकम आप ले सकते हो जो कि फिक्स्ड रहती है और एक करोड़ रुपए आपके इन्वेस्टेड रहते हैं जो कि मार्केट बेस्ड मूवमेंट पे वो कम ज़्यादा हो सकते हैं। वो डिपेंड करता है आपने डेट स्कीम में डाला है, बैलेंस स्कीम में डाला है या equity स्कीम में डाला है कि आपके रिटर्न्स कैसे आएंगे, जो कि हम आने वाले स्लाइड्स में आपको दिखाने वाले हैं। जहाँ तक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग का सवाल है तो जनरली एज ए इन्वेस्टर जो स्मॉल सेविंग स्कीम से आते हैं और Mutual Funds और डायरेक्ट स्टॉक्स में आते हैं तो उनकी एकदम से एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है कि uh, मैं स्मॉल सेविंग स्कीम से अपना पैसा निकाल के या अपना फिक्स डिपॉजिट तोड़ के Mutual Funds या डायरेक्ट स्टॉक्स में आ रहा हूँ तो मेरे को दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट रिटर्न मिलना चाहिए। तो ज़रूर मिलता है, but it all comes in the long term. Short term में you need to be lucky and the markets need to be in favour of you for you to reap the best benefits. But long term में ये देखा गया है कि यदि आप तीन साल, पाँच साल, सात साल, दस साल, पंद्रह साल, जैसे कि आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है, एक छोटा सा अमाउंट भी आप हज़ार रुपये पर मंथ की एक S I P, monthly S I P शुरू करते हैं तो आप दो साल में चौबीस हज़ार रुपये डालते हैं तो वो ये आपको एक एवरेज दिखाया गया है, best case worst case scenario का एवरेज दिखाया गया है कि दो साल में आपको two point eight eight percent का भी रिटर्न मिला है। बट आप अगर एवरेज सिनेरियो देखोगे, जैसे ही पाँच साल, सात साल, दस साल, पंद्रह साल के बाद आप देखते हो तो जनरली आपको रिटर्न्स डबल डिजिट में दिखाई देते हैं और जैसे जैसे साल बढ़ते रहते हैं तो पावर ऑफ कंपाउंडिंग भी आपको मिलता है आपके फेवर में और आपको रिटर्न्स भी आपके फेवर में मिल जाते हैं। और जनरली जो एक्सपेक्टेशन एक एक इन्वेस्टर की रहती है कि मेरे को अगर मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूँ अपने इन्वेस्टमेंट्स पे या अपनी सेविंग्स पे तो मुझे डबल डिजिट रिटर्न तो मिलना ही चाहिए, तो वो ज़रूर आपको मिलता है। जनरली एक equity की साइकिल या Mutual Funds की साइकिल।